नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Thukrela brain excellence lab की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन के अंदर। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो D M I T से रिलेटेड है और उन सभी लोगों के लिए है जो D M I T counsellor बनना चाहते हैं। पांच स्टेप्स मैं बताऊंगा, उन पांच स्टेप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप एक अच्छे काउंसलर बन सकते हैं, आपको एक अच्छी शुरुआत मिल सकती है काउंसलिंग करियर के अंदर। और साथ ही साथ पेरेंट्स या क्लाइंट जो भी आपके पास है उनके ऊपर एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा आपकी काउंसलिंग स्टाइल का। काउंसलिंग सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है D M I T के अंदर। रिपोर्ट डेफिनेटली रिपोर्ट एक लेवल तक काम आती है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो रिपोर्ट के अंदर होते हुए भी हम कभी नहीं देख पाते, और अगर रिपोर्ट नहीं भी है तो भी आप किसी की काउंसलिंग कैसे करें, शायद जो स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूं वो स्टेप्स आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो दोस्तों इन स्टेप्स को मैं पर्सनली प्रोटोकॉल फॉलो करता हूं, अपनी ट्रेनिंग्स के दौरान भी बताता हूं। जितने भी वर्ल्ड वाइड मेरे जितने भी ट्रेनी हैं, जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं, मुझसे सीख रहे हैं, मैं उन सभी को ये चीज़ बताता हूँ। और आज भी मैं चाह रहा हूँ कि आप सभी भी इस चीज़ को समझें कि एक अच्छे काउंसलर के लिए इन पांच स्टेप्स की वैल्यू कितनी है और इन स्टेप्स को आप भी अपने जीवन में उतारें। अपने काउंसलिंग जो आपकी पिच है, जिस तरह से आप काउंसलिंग करते हैं, जिस तरह से आप लोगों को समझाते हैं D M I T के बारे में, ये पांच स्टेप्स उसमें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी करते हुए। सबसे पहले स्टेप आता है D M I T. जब आप किसी भी व्यक्ति के साथ मिल रहे हैं तो फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट आने से पहले ए टी डी एंगल आपके सामने आ जाता है, जो कि आप पर्सनली अपने आप निकाल लेते हैं। तो स्टेप नंबर वन जो निकलता है हमारा ए टी डी एंगल है। सबसे पहले ए टी डी एंगल को समझें कि जो भी कैंडिडेट आपके पास है उसका ए टी डी एंगल क्या है, जिसकी रिपोर्ट भी आप तैयार कर रहे हैं या करवा रहे हैं उसकी ए टी डी एंगल क्या है। ये रिपोर्ट तैयार होने से पहले आपके दिमाग में होना चाहिए। देखिए, काउंसलिंग करना एक पूरी एक रिसर्च है अपने आप में। किसी व्यक्ति की लाइफ को आप एक नया मोड़ देने वाले हैं, नई दिशा देने वाले हैं, तो आपको भी उसके ऊपर पूरा अध्ययन करना चाहिए। और अध्ययन करेंगे, अच्छी आपका होमवर्क होगा, और जब आप काउंसलिंग करेंगे तो सामने वाला आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी देगा और आपका बिजनेस बढ़ेगा। सिर्फ और सिर्फ रिपोर्ट पढ़ के समझाने से आप सोचते हैं कि आपका बिजनेस ग्रो करेगा D M I T में, मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा अच्छा आइडिया है। आप अच्छे से रिसर्च करें। तो सबसे पहले A T D angle, A T D angle आप खुद ही निकाल सकते हैं। मैंने अपनी वीडियोस में भी बताया हुआ है कि ए टी डी एंगल कैसे निकाला जाता है, कोई सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। हाथ के तीन पॉइंट्स हैं, उन तीन पॉइंट्स पे इंडेक्स फिंगर के नीचे का डेल्टा, लिटिल फिंगर के नीचे का डेल्टा, थंब के नीचे का डेल्टा, आप इन तीन डेल्टा से ए टी डी एंगल निकालिए। अगर आपको लगता है कि ए टी डी एंगल आपको निकालना नहीं आता तो ऊपर आई बटन पे मेरी वीडियो आपको दिख रही होगी ए टी डी एंगल कैसे निकालना है, तो वीडियो खत्म होने के बाद रिवाइंड करके उस पर क्लिक करके आप ए टी डी एंगल के बारे में डिटेल में जान सकते हैं।
एटीडी एंगल जानने से आपको पता चलेगा लर्निंग सेंसिटिविटी, एक व्यक्ति जो है वो किस तरह का लर्नर है, क्विक लर्नर है, स्लो लर्नर है, वेरी स्लो लर्नर है, पुअर लर्नर है, उसकी लर्निंग कैपेबिलिटी कितनी है, उसे कितनी बार समझाने के बाद समझ में आएगा, दो बार में समझाएं, एक बार समझाएं, चार बार समझाएं, दस बार समझाएं। अब ये वाली बात जो है ये अपने पास्ट में अगर आप जाएंगे, जब आप पढ़ते थे स्कूल टाइम में, तो आपने नोटिस किया होगा कि हमारे स्कूल में कई बच्चे ऐसे थे जो बड़े क्विक लर्नर थे। टीचर की बात टीचर ने समझाई, उनके दिमाग में आ गई, आंसर भी के लिए हाथ उठा लिया। कई बच्चे ऐसे थे जिनको चार बार पांच बार समझा दो समझ नहीं आता था, और कई बच्चों से टीचर भी हाथ जोड़ लेते थे, भैया तुम्हें नहीं समझा सकते हम, मीन्स उनका लर्निंग टाइम जो है वो ज़्यादा था। सेम एज कई बच्चे स्पोर्ट्स में बड़ा अच्छा थे, कई बच्चे स्पोर्ट्स में थोड़ा बेकार थे, और कई बच्चे बहुत ज़्यादा बेकार थे। वो उनको बिल्कुल स्पोर्ट्स में परफॉर्मेंस उनकी बिल्कुल अच्छी नहीं थी और वो खुद भी इस चीज़ को फील करते थे, लेकिन फिर भी ट्राई करते थे किसी न किसी प्रेशर में या उनके इंटरेस्ट की वजह से। एटीडी एंगल पता लगाने से आप लर्निंग सेंसिटिविटी को बहुत हद तक मेजर कर सकते हैं। बच्चे का एटीडी एंगल कितना है, इससे आपको पता चल जाएगा कि जब आप अपनी काउंसलिंग करेंगे तो क्या तरीका होगा आपका, किन चीज़ों पे आपने जोर देना है, बच्चे का लेफ्ट ब्रेन कितना काम कर रहा है, कितनी जल्दी चीज़ें सीख रहा है, बच्चे का राइट ब्रेन कितनी जल्दी चीज़ें सीख रहा है, ये दोनों दोनों बातें आपके दिमाग में क्लियर हो जाएंगी। अब लेफ्ट और राइट ब्रेन कौन सा फास्ट है, कौन सा स्लो है, दोनों बराबर है या नहीं है, ये बातें अगर एटीडी एंगल ने क्लियर कर दी तो अब आपके सामने जो बच्चा आने वाला है उस बच्चे के बारे में आपको पता है कि कौन से ब्रेन की एक्टिविटी, कौन सी एक्टिविटीज़ ये जल्दी सीखेगा और किस तरह की चीज़ों में ये बड़ा एक्टिव होगा। क्विक लर्नर जो भी होगा वो एक्टिव होगा, उस उस पर्टिकुलर सेगमेंट में वो एक्टिव होगा, चाहे वो लेफ्ट ब्रेन है या राइट ब्रेन की एक्टिविटी है। तो सबसे पहला रूल है एटी एटीडी एंगल ज़रूर निकालें। दूसरा पॉइंट जो आता है, दूसरे पॉइंट में हम बात कर रहे हैं, जैसे मैंने अभी वर्ड यूज़ किया लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन, तो लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन के बारे में अच्छे से स्टडी करें। लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन की क्रॉस हेमिस्फीयर थ्योरी है। Left brain right body part को हैंडल करता है, right brain left body part को हैंडल करता है। सबसे पहले ये देखिए कि लेफ्ट और राइट ब्रेन में होते क्या क्या चीज़ें। आप रिपोर्ट के प्रोटोकॉल पे ना जाएं, सबसे पहले आप खुद अपने दिमाग में ये पिक्चर बना लें कि बच्चे का एटीडी एंगल में जोन सा ब्रेन, कोई भी ब्रेन का पार्ट वो ज़्यादा फंक्शन कर रहा है, ज़्यादा एक्टिव है, क्विक लर्नर है, वो कैसे रिस्पॉन्ड करेगा, उसमें क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। अगर आपने एक बच्चे का एटीडी एंगल निकाल लिया और उसके बेस पे आपको लेफ्ट और राइट ब्रेन की एक्टिविटीज़ के बारे में अच्छे से पता है, तो अब तीसरे पॉइंट पे हम नज़र डालेंगे और तीसरा पॉइंट आपका आता है lobes, brain lobes. Brain lobes की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, ब्रेन का कौन सा पार्ट, फाइव लोब्स है हमारे पास, prefrontal, frontal, parietal, temporal, occipital. Prefrontal thumb से रिप्रेजेंट होता है, फ्रंटल आपका इंडेक्स फिंगर से रिप्रेजेंट होता है, पैरिटल आपका मिडिल फिंगर से रिप्रेजेंट होता है, आपका टेम्पोरल लोब रिंग फिंगर से रिप्रेजेंट होता है और ओसीपिटल आपकी लिटिल फिंगर से रिप्रेजेंट होता है। तो इन पांच फिंगर्स का जो लोब्स के साथ कनेक्शन है वो आपके दिमाग में क्लियर हो तो मल्टीपल इंटेलिजेंस के बारे में भी समझाना आसान हो जाएगा। रिपोर्ट समझने से पहले आपके दिमाग में ये सारे कैलकुलेशन हो जाने चाहिए कि कौन से ब्रेन का कौन सा पार्ट किस चीज़ के लिए काम करता है, कौन सा लोब कितना फंक्शन करता है। तो मान लीजिए अगर बच्चे का लेफ्ट ब्रेन जो है वो ज़्यादा एक्टिव है, क्विक लर्नर है, तो कहीं ना कहीं उसकी इंडेक्स फिंगर बड़ी फास्ट काम कर रही है, इंडेक्स और लिटिल फिंगर में काफ़ी अच्छी स्पीड मिलेगी, इस तरह की एक्टिविटी में बच्चा ज़्यादा चलेगा। तो यहाँ पे आपको फ़ायदा क्या होने वाला है, यहाँ पे आपको फ़ायदा ये होना है, रिपोर्ट बनने से पहले ही आप सामने वाले को बता पाएंगे कि आपके बच्चे की इस तरह की एक्टिविटीज़ में बच्चा ज़्यादा परफॉर्मेंस करता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी रिपोर्ट आने के बाद मैं आपको बता पाऊंगा। अब क्या करते हैं लोग, स्कैन लेते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं, उसके बाद बताते हैं। लोगों को विश्वास नहीं हो पाता कि स्कैन लेने से रिपोर्ट बनने के बाद वो बता पाएंगे नहीं बता पाएंगे, टिल then वो आपको एक्सपीरियंस नहीं कर पाते। लेकिन अगर कुछ ऐसा हो कि वो आपके पास आए, आपने एटीडी एंगल निकाला, लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन आपने अच्छे से स्टडी किया हुआ, आपको पता है लोब्स के बारे में, आपको पता है कौन सा लोब किस ब्रेन पार्ट को हैंडल करता है, और आप उनको कुछ बातें ऐसी बता देते हो जो उनको सिर्फ उन्हीं को पता थी, और आपकी जो जजमेंट है, जो ऑब्जर्वेशन है, उस पर वो भरोसा भी करेंगे और उससे आपकी जो कन्वर्जन रेशियो है क्लाइंट्स की वो ज़्यादा हो जाएगी। तो आप प्लीज़ ध्यान दीजिए इन बातों को कि ब्रेन लोब्स को अच्छे से स्टडी करिए, लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन को कीजिए, और एटीडी एंगल तो सबसे पहले है ही। चौथा स्टेप जो आपके पास आता है कि हमारे फिंगर्स जो हैं उनको, जब आप फिंगर्स की बात करते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं लिखता हूँ फिंगर्स को। आपकी फिंगर्स को समझिए दोस्तों, आपकी फिंगर्स बड़े आसान तरीके से आपके बारे में बता रही हैं। अपनी पांचों फिंगर्स को ऐसे रखिए, याद करने का एक तरीका समझा रहा हूं, उससे और जल्दी हो जाता है। आपकी ये वाली जो दो फिंगर्स हैं, थंब जिसमें मूव कर रहा है, इंडेक्स फिंगर जिसमें मूव कर रही है, ये दो फिंगर्स, ये दोनों के दोनों फिंगर्स जो हैं किसी भी व्यक्ति की पर्सनैलिटी के बारे में बता रहा है। थंब बताता है personality, inner and outer, and index finger बता रहा है उसका थॉट प्रोसेस, थिंकिंग प्रोसेस। तो ये उसकी गुण के बारे में बता रहा है, ठीक है, उसका कैरेक्टर कैसा है, उसकी सोच कैसी है, यहाँ पे आपको पता चल रहा है। नीचे उसकी काबिलियत के बारे में पता चल रहा है। ये तीनों फिंगर्स बताती हैं काबिलियत। Middle finger physical strength, kinesthetic strength, बच्चा फिजिकली कितना कनेक्टेड अपने ब्रेन के साथ। रिंग फिंगर आपका ऑडियो मेमोरी कितनी स्ट्रॉन्ग है, लैंग्वेज स्किल्स कितनी स्ट्रॉन्ग है, म्यूजिक के साथ कनेक्टिविटी कैसी है, ऑडियो कितनी रिकॉग्नाइज होती है, कितना जल्दी साउंड के साथ वो इफेक्ट होता है, साउंड्स के कैसे उसके ब्रेन के साथ रिस्पॉन्ड देता है, यहाँ पे audio skills. Visual skills, little finger, visualization, visual observation plus naturalistic skills plus senses. आपकी बची हुई दो सेंसेस यहाँ पे लिटिल फिंगर से पता चलती है, स्मेल और टेस्ट वाली।
महसूस करने की स्मेल मिडल फिंगर बताती है, सुनने की स्मेल सेंस जो है आपकी रिंग फिंगर बताती है, और महसूस करने की के और सुनने के बाद तीन सेंसेस बच जाती हैं, देखने की, स्मेल की और टेस्ट की। ये तीनों इंद्रियां आपके लिटिल फिंगर से डिस्क्राइब होते हैं। लिटिल फिंगर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बाद में प्लीज़ स्टडी कीजिए। तो आप किसी भी व्यक्ति के अगर फिंगरप्रिंट्स को वैसे भी देख लेते हो, कौन सा पैटर्न है उसके ऊपर और किस फिंगर में कौन सा पैटर्न है, भाई एटीडी एंगल से पता चल गया, लेफ्ट और राइट ब्रेन से पता चल गया, ब्रेन लोब्स का आपको पहले से पता था, कौन से फिंगर किस ब्रेन लोब को बता रही है वो मैं बता चुका हूँ। एंड then आ गया आपका लिटिल फिंगर्स या इन फिंगर्स के बारे में। यहाँ पे पता चलेगा कि बच्चे का गुण कैसा है, यहाँ पे काबिलियत के बारे में पता चलेगा कि उसकी काबिलियत कैसी है, व्यक्तित्व कैसा है, थॉट प्रोसेस कैसा है और बाकी सेंसेस कैसे काम करती हैं। तो आप इनसे भी बहुत हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं किसी भी व्यक्ति के बारे में रिपोर्ट बनने से पहले। इन चार स्टेप्स को आप फॉलो कीजिए। और पांचवा एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है वो है कि आप थोड़े से ऑनेस्ट रहिए, आप ऑनेस्ट रहिए, आप उनको क्लियरली बताइए कि ये चीज़ है। लेकिन एक इम्पोर्टेंट बात आती है कि कोई भी माँ बाप अपने बच्चे की बुराई सुनना पसंद नहीं करता है। कोई भी माँ बाप अपने बच्चे में कोई भी बुराई है, उसमें कमियां हैं, वो सुनना पसंद नहीं करता है और ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो हमें क्या करना है, हमें उनकी कमियों के साथ साथ उनका अल्टरनेट क्या है, सॉल्यूशन क्या है, वो बताना है। किसी भी बच्चे में कोई कमी है तो उसका अल्टरनेट सॉल्यूशन क्या हो सकता है वो भी साथ के साथ पेश कीजिए। कभी भी ये मत देखिए कि आप प्रॉब्लम्स पे प्रॉब्लम्स बता रहे हैं। अरे माँ बाप आपके पास आए हैं क्योंकि उनके बच्चों के साथ कुछ प्रॉब्लम्स हैं, वो अपनी लाइफ में ऑलरेडी प्रॉब्लम लेके आपके पास आए हैं, आपको उन्हें सॉल्यूशन देना, वो सॉल्यूशन की वजह से इन्वेस्ट कर रहे हैं आपके ऊपर। तो आपने वो सॉल्यूशन बड़े ध्यान से रखना है कि मैं अगर कोई भी प्रॉब्लम मुझे डायग्नोज होती है, कोई भी वर्किंग एरिया वीकनेस मुझे डायग्नोज होती है, तो उसे कैसे रिजोल्व करना है, इसका सॉल्यूशन भी साथ के साथ है। अगर नहीं दे सकते, कोई पॉइंट है जिसको आप नहीं समझा पा रहे हो, तो उस पॉइंट को कवर अप करो, डिटेल में मत बताओ, सिर्फ उसका अल्टरनेट बता दो। उसके बारे में ज़्यादा खोल के बताने की जरूरत नहीं है। उसके ऑप्शन में क्या चीज़ बेस्ट हो सकती है वो बता के उसको ख़त्म करो, उसको डिटेल में मत जाओ अगर आप एलेबरेट नहीं कर पा रहे हो तो। कभी भी किसी माँ बाप को आपके पास से जब वो जाए काउंसलिंग के बाद, तो ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि उसकी प्रॉब्लम बढ़ गई। They are coming to you for the solutions. Report से उन्हें कोई लेना देना नहीं है, उन्हें अपने बच्चे की प्रोग्रेस चाहिए और प्रोग्रेस कैसे होगी, उसका रोड मैप कैसे होगा वो जानना चाहते हैं। और ये सब चीज़ें अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली आपकी काउंसलिंग पहले से बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ अगर कोई स्टेप आपको लगता है कि आप मुझे बता सकते हैं कि जो और एड ऑन हो सकता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालिए। नंबर नीचे आपको स्क्रॉल डाउन दिख रहा होगा तो वहाँ मुझे खुद बताइए, मुझे भी सीखने का मौका मिलेगा आपसे, आप कुछ नया जानते हैं तो। कोई भी नई इवोल्यूशन आपको लगता है कि काउंसलिंग के दौरान ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो आप बताइए, मैं अपनी अगली वीडियो में उसको दुनिया के सामने लाऊंगा, पब्लिक को बताऊंगा कैसे वो और बेटर इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।
लोगों तक शेयर कीजिए, उनको पता चलना चाहिए कि कैसे काउंसलिंग करते हैं। जो आपने किसी से एक्सपीरियंस लिया है D M I T का तो उन्हें भेजिए, उन्हें बताइए कि शायद वो भी इसको इम्प्रूव कर सके, अपने लेवल को इम्प्रूव कर सके। और अगर आप D M I T की काउंसलिंग और ट्रेनिंग या सॉफ्टवेयर चाहते हैं, अच्छे से कैसे करना है, मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ कैसी हैं, क्या तरीका है जिससे पब्लिक में ये आगे बढ़ेगा, लास्ट इलेवन ईयर से I am doing the same thing और लोगों तक कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छी चीज़ें पहुँचे, तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा टीम आपको डेफिनेटली हेल्प करेगी बेस्ट सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने में। हमसे जुड़ना चाहें हमसे जुड़ सकते हैं, जैसे अभी आपकी इच्छा हो, जो भी आपको लगे कि हाँ यहाँ पे आपको Deepak thukrela की ज़रूरत है, ब्रेन एक्सेलेंस लैब की ज़रूरत है, we are here for you. Thank you so much ladies and gentleman, hope you enjoy the session.